हेलो फ्रेंड्स, तो ये unethical hacking zero to hero का पार्ट एट और इस वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे broken access control इश्यूज़ के बारे में। Broken access control इश्यूज़ के अंदर बहुत सारी वर्नेबिलिटीज़ आती हैं। बहुत सारी वर्नेबिलिटीज़ हमने इस चैनल पर पहले भी कवर कर रखी हैं, जैसे कि insecure direct file object reference, C S R F जिसको हम बोलते हैं cross site request forgery, execution after redirect जिसको हम लॉन्ग रिस्पॉन्स रीडायरेक्शन भी बोलते हैं, एंड सो ऑन। लेकिन इस वीडियो से हम इसे इन डेप्थ और सीरीज़ में कवर करने वाले हैं ताकि एक बिगिनर को भी समझ में आए। तो सबसे पहले हम एक सिंपल सा बग लेंगे जो कि broken access control में आता है। तो इस वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे HTTP को एनालाइज करना कि हमारे ब्राउज़र से सर्वर को क्या जाता है और उसको हम कैसे देख सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट हैकिंग में हमारा जो मेन गोल होता है वो होता है वेबसाइट को एनालाइज करना, और वेबसाइट एनालिसिस में सबसे जो मेन पार्ट होता है वो होता है HTTP को एनालाइज करना। तो इस वीडियो में आप सीखेंगे कि HTTP verb क्या होते हैं और उसके बाद फिर हम जानेंगे HTTP verb tampering के बारे में, जो कि एक वर्नेबिलिटी है, एक सिक्योरिटी मिसकॉन्फ़िगरेशन है जो कि आपकी वेबसाइट में अराइज हो सकता है और उससे एक अटैकर फुल गेन कर सकता है आपकी वेबसाइट पे। तो आपको क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे लॉगिन करना है। ये जो वेबसाइट है इसका मैं आपको यूआरएल आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वेबसाइट का नाम है root hyphen me dot org. यहाँ पे आपको बहुत सारी इंटेंशनल वर्नेबल वेबसाइट मिल जाएंगे जिसको आप लीगली हैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने खोल रखे हैं दो चैलेंजेस, पहला है HTTP पोस्ट और दूसरा है HTTP verb tampering. अब सबसे पहले बात करते हैं HTTP होता क्या है। आप में से बहुत सारे लोगों को पहले से पता होगा कि HTTP क्या होता है। HTTP एक TCP based text based protocol है। अब इसका क्या मतलब हुआ, तो हम थियोरेटिकल ना जाते हुए सबसे पहले हम HTTP को इंटरसेप्ट करेंगे और फिर बात करेंगे। HTTP को इंटरसेप्ट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में जाना है। यहाँ पे मैं फायरफॉक्स यूज़ कर रहा हूँ। आपको यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे लिखना है XY और यहाँ पे आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा पेज देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है मैनुअल प्रॉक्सी कॉन्फ़िगरेशन और यहाँ पे आपको टाइप करना है one twenty seven point zero point zero one और यहाँ पे आपको पोर्ट डालना है एटी एटी। जब आप ये डाल लेंगे आपको यहाँ पे क्लिक करना है ओके और उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है burp. तो यहाँ पे आपको एक टूल मिलेगा काली में प्री इंस्टॉल्ड। क्योंकि मैं यहाँ पे काली ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर रहा हूँ तो आपको बहुत सारे टूल्स पहले से प्री कॉन्फ़िगर्ड मिलेंगे, लेकिन ये टूल आप विंडोज़ मैक ओएस में इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे अज्यूम करके चलूँगा कि आपने काली इंस्टॉल कर रखा है, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में कॉन्फ़िगर करना बताया था। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा burp प्रॉक्सी पे ये एक प्रॉक्सी टूल है जो कि आपके ब्राउज़र और इंटरनेट कनेक्शन के बीच में कॉन्फ़िगर हो जाता है। अब जो भी रिक्वेस्ट आपके ब्राउज़र से जाएंगी वो इस टूल में कैप्चर होंगी, उसके बाद फिर आप उसको मॉडिफाई करके सर्वर को भेज सकते हैं। तो आप जैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे तो ये थोड़ा प्रोजेक्ट सेटअप करने में टाइम लगाएगा। तो ये कुछ ऐसा सा दिखता है। यहाँ पे आपको सबसे पहले जाना है प्रॉक्सी के अंदर ऑप्शंस, और फिर आपको यहाँ पे मेक श्योर करना है कि यहाँ पे आपका रनिंग के अंदर टिक आए। रनिंग के अंदर टिक आ रहा है, इसका मतलब आपकी जो प्रॉक्सी है वो अच्छे से काम कर रही है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा इंटरसेप्शन के अंदर, यहाँ पे मैं इस बटन को ऑन कर दूंगा और यहाँ पे आपको लिखा आएगा इंटरसेप्शन इज ऑन। अब यहाँ पे अगर मैं किसी वेबसाइट को विजिट करता हूँ, लेट्स से अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ Facebook dot com, hit enter, तो यहाँ पे फेसबुक डॉट कॉम की जो रिक्वेस्ट है वो हमारे सॉफ्टवेयर में कैप्चर हो गई है। और जैसे कि मैंने बोला H T T P is nothing but a text protocol. तो टेक्स्ट प्रोटोकॉल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे हम टेक्स्ट भेज रहे हैं जो कि प्री डिफाइंड फॉर्मेट में होता है। प्रोटोकॉल मतलब सेट ऑफ रूल्स। तो यहाँ पे जो टेक्स्ट भेजा जा रहा है वो एक सेट ऑफ रूल और फॉर्मेट को फॉलो करते हुए भेजा जा रहा है। यहाँ पे हम लिख रहे हैं गेट। गेट का मतलब है हम सर्वर से कुछ डिमांड कर रहे हैं, और हम क्या डिमांड कर रहे हैं, हमने लिखा स्लैश। स्लैश का मतलब हम रूट डायरेक्टरी डिमांड कर रहे हैं। हम किससे डिमांड कर रहे हैं वो हमने डिफाइन किया होस्ट से। हमने यहाँ पे होस्ट कॉलम दिया फेसबुक डॉट कॉम, तो हम फेसबुक की जो रूट डायरेक्टरी में जो डेटा है उसको डिमांड कर रहे हैं। अब यूज़र एजेंट नाम के हेडर में, इनको हम हेडर बोलते हैं, और क्योंकि ये एक HTTP कंटेंट है तो इसको हम बोलते हैं HTTP हेडर। तो यहाँ पे एक बेसिक HTTP रिक्वेस्ट में HTTP हेडर होते हैं। पहला होता है होस्ट, जो कि ये डिफाइन करता है कि ये रिक्वेस्ट कहाँ पे जा रही है। उसके बाद होता है हमारा यूज़र एजेंट, जहाँ पे हमारे ब्राउज़र के बारे में इंफॉर्मेशन होती है कि हम कौन सा ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं, उसका वर्जन क्या है एंड सो ऑन। हम कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि हम यहाँ पे लिनक्स यूज़ कर रहे हैं। फिर यहाँ पे एक्सेप्ट में होता है कि हम किस फॉर्मेट का डेटा हम डिमांड कर रहे हैं वेबसाइट से, वो हम यहाँ पे स्पेसिफाई करते हैं। उसके बाद हम लैंग्वेज स्पेसिफाई करते हैं और उसके बाद हम इनकोडिंग स्पेसिफाई करते हैं कि कैसे इनकोडिंग हम समझते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं कनेक्शन कॉलन क्लोज, जिससे हमारा कनेक्शन क्लोज हो जाता है। ये वाला जो हेडर है वो मैंडेटरी नहीं होता है, और इस हेडर का मतलब होता है अपग्रेड इनसिक्योर रिक्वेस्ट। इसका मतलब जो भी इनसिक्योर रिक्वेस्ट होंगे जो कि HTTP में काम कर रही हैं, इफ पॉसिबल उनको HTTPS में कन्वर्ट कर दो। अब अगर हम इसे फॉरवर्ड करेंगे तो यहाँ पे ये लोड होगा और हमारा जो फेसबुक डॉट कॉम का पेज है वो लोड हो गया है। अभी हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमारे पास और भी रिक्वेस्ट आ रही है जो कि हमारा ब्राउज़र रिक्वेस्ट कर रहा है। अभी के लिए हम यहाँ पे इसको इंटरसेप्शन को ऑफ कर देंगे। अगर हम HTTP हिस्ट्री में जाएं तो यहाँ पे सारी की सारी HTTP हिस्ट्री दिख जाएगी कि हमने क्या-क्या विजिट किया और क्या-क्या हमारे ब्राउज़र से गया। तो यहाँ पे अगर हम HTTP पे क्लिक करें तो हमने एज ए ब्राउज़र वेबसाइट को भेजी रिक्वेस्ट और हमें मिला उसका रिस्पॉन्स। तो हमारा रिस्पॉन्स कुछ ऐसा था। हमारे रिस्पॉन्स कोड में हमारे रिस्पॉन्स हेडर होते हैं, जैसे कि हमारा होता है H T T P slash H T T P का वर्जन, फिर हमारा होता है रिस्पॉन्स कोड। तो हमारे बहुत सारे रिस्पॉन्स कोड होते हैं जो कि इंडिकेट करता है हमारे ब्राउज़र को और बताता है कि जो आपने रिक्वेस्ट किया है उस डेटा को लेने के बाद सर्वर ने कैसे रिस्पॉन्स किया। तो सर्वर ने बोला 301, 30 का मतलब है परमानेंट रीडायरेक्शन। परमानेंट रीडायरेक्शन का मतलब हमारा सर्वर हमें बोल रहा है कि आप H T T P slash slash Facebook dot com की जगह पे आप इस वेबसाइट को विजिट करें जो कि है H T T P S slash slash Facebook dot com, और वो यहाँ पे इसने स्पेसिफाई किया है लोकेशन हेडर के द्वारा। फिर यहाँ पे हमारे और बंच ऑफ हेडर होते हैं जो कि एक HTTP रिस्पॉन्स को कंप्लीट करते हैं। तो पहली पहली बार जब आप burp प्रॉक्सी को ओपन करेंगे तो ये सिर्फ HTTP डेटा को इंटरसेप्ट कर पाएगा, HTTPS को इंटरसेप्ट नहीं कर पाएगा। उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे burp कॉलन 8080। जैसे ही हम इसे एंटर करेंगे तो यहाँ पे हमारा burp का CA सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। इसको आपको यहाँ पे सेव कर लेना है और उसके बाद फिर आपको दोबारा सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे मैं सर्च करूँगा सर्ट। यहाँ पे आपको क्लिक करना है व्यू सर्ट्स और यहाँ पे आपको करना है इंपोर्ट और आपको सिलेक्ट करना है आपका डाउनलोडेड सर्टिफिकेट। इसको ओपन करना है और आपको यहाँ पे टिक करना है। फिर इसको जैसे ही हम इसे इंपोर्ट करेंगे तो अब HTTP वेबसाइट को विजिट करेंगे, उसको आप इंटरसेप्ट कर पाएंगे और देख पाएंगे कि HTTPS में डेटा क्या जा रहा है। बेसिकली HTTPS में हमारा एक SSL सर्टिफिकेट होता है जिसका नाम है सिक्योर सॉकेट लेयर। इस सर्टिफिकेट के द्वारा जो HTTP का जो टेक्स्ट डेटा है वो एनक्रिप्ट होता है और फिर सर्वर के पास जाता है। सर्वर इस डेटा को लेता है और फिर हमारे SSL सर्टिफिकेट के ज़रिए उसको डिक्रिप्ट करता है। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, एक सेल्फ साइंड सर्टिफिकेट लिया और अपने ब्राउज़र में कॉन्फ़िगर कर दिया। तो जो भी HTTPS की रिक्वेस्ट होगी वो इस सर्टिफिकेशन से इनक्रिप्ट होंगी। अब क्योंकि इस सर्टिफिकेशन से इनक्रिप्ट होंगी तो हमारा जो प्रॉक्सी टूल है उसको डिक्रिप्ट कर पाएगा। तो क्योंकि ये टूल डिक्रिप्ट कर पाएगा HTTPS डेटा को, तो उसको भी हम यहाँ पे एनालाइज कर सकते हैं। तो जो आपने यहाँ पे देखा गेट, गेट एक HTTP verb है। यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे मेथड होते हैं और उनमें से एक मेथड है गेट। हमारे पास होते हैं पोस्ट। जब हम कुछ डेटा वेबसाइट को भेजते हैं तो यहाँ पे गेट की जगह पे हम लिखते हैं पोस्ट। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो यहाँ पे हम दोबारा जाएंगे इंटरसेप्शन में, उसके बाद फिर हम यहाँ पे इस चैलेंज को देखेंगे जो कि है हमारा HTTP post. HTTP post वाला आपको चैलेंज यहाँ पे आपको वेब सर्वर के अंदर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप स्टार्ट चैलेंज पे क्लिक करके इसे आप चैलेंज को स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक गेम है ह्यूमन वर्सेस मशीन। तो यहाँ पे रूल ये है कि आपको इस बटन को दबाना है in a hope to generate a great score. यहाँ पे जो स्कोर आपको बीट करना है वो है ये। आप जो मर्जी आप ट्राई कर लीजिए, यहाँ पे आप रैंडमली क्लिक करते जाएंगे और यहाँ पे एक नंबर जनरेट होगा, और अगर ये जो नंबर है वो इससे कम है तो यहाँ पे आप लूज़ कर जाएंगे, वरना आप जीत जाएंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ वैसे ही यहाँ पे एक रिक्वेस्ट जा रही है सर्वर को, और हमारी यूआरएल में आपको कुछ नहीं दिख रहा, वही सेम टू सेम यूआरएल है, लेकिन डेटा चेंज हो रहा है। इसका मतलब पोस्ट डेटा जा रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पे burp के अंदर जाऊँ और इंटरसेप्शन ऑन कर लूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं अगर क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने डेटा जो है वो कैप्चर कर लिया है। पिछली बार यहाँ पे लिखा था गेट, लेकिन इस बार लिखा है यहाँ पे पोस्ट, और इसके बाद यहाँ पे यूआरआई है, इसको हम बोलते हैं यूआरआई। तो यहाँ पे जो रिक्वेस्ट है वो इस होस्ट पे जा रही है और ये है उसकी यूआरआई। अब यहाँ पे हम सर्वर से कुछ डिमांड नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे सर्वर को भेज रहे हैं और वो हम यहाँ पे बता रहे हैं HTTP method से, जो कि हमारे केस में है पोस्ट। अब यहाँ पे ये जो डेटा है उसको हम बोलते हैं HTTP post data या फिर HTTP body. तो यहाँ पे हम देखें तो एक नंबर है, तो इस नंबर को अगर हम चेंज करें और यहाँ पे मल्टीपल जीरोस ऐड कर दें और उसके बाद इसे फॉरवर्ड कर दें और इसको हम यहाँ पे कर देते हैं इंटरसेप्शन ऑफ, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो हमने यहाँ पे स्कोर दिया है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गया और यहाँ पे हम जीत चुके हैं। As a validation of challenge यहाँ पे हमें एक कोड मिला है जिसको आप सबमिट कर सकते हैं इस वेबसाइट पे और इस चैलेंज को फिनिश कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ ये challenge as a basic HTTP कैसे काम करती है उसके लिए मैंने यहाँ पे आपको बताया कि HTTP में गेट और पोस्ट जो मेथड होते हैं वो कैसे काम करते हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं HTTP verb के बारे में। तो यहाँ पे हमने देखा कि HTTP post में जो डेटा जाता है वो हमें एक एज ए यूज़र को दिखेगा नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है उसको इंटरसेप्ट करके हम फिगर आउट नहीं कर सकते, जो कि हमने यहाँ पे किया। और जो भी डेटा एक यूज़र के कंट्रोल में होगा, जो ब्राउज़र से जा रहा है, उसको मॉडिफाई करके सर्वर को भेज सकते हैं, जैसे कि हमने इस केस में किया। अब अगर हम यहाँ पे देखें HTTP verb tampering, tampering का मतलब होता है चेंज करना, और HTTP verb क्या होता है, जो गेट और जो पोस्ट है उन्हें हम बोलते हैं verb या फिर HTTP method. तो हमारे पास बहुत सारे HTTP method होते हैं। दो मेथड जो आपने यहाँ पे देखे, वो बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं हमारी वेबसाइट में। लेकिन और भी बहुत सारे मेथड होते हैं जैसे कि get, post, put, delete, trace, connect and so on. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर हम यहाँ पे इस चैलेंज को स्टार्ट करें तो यहाँ पे जो वेबसाइट है वो एक यूज़र नेम और पासवर्ड मांग रही है, और यूज़र नेम अगर हम कुछ भी टाइप करें और उसके बाद साइन इन पे करें तो यहाँ पे हमें एरर देगी और हमें यहाँ पे जब तक यूज़र नेम और पासवर्ड मांगते रहेगी जब तक हम सही यूज़र नेम पासवर्ड ना डाल दें। तो इसको हम बोलते हैं HTTP basic authentication. इसको हम देखते हैं इंटरसेप्ट करके कि ये वेबसाइट हमें क्या भेज रही है और हमारा ब्राउज़र क्या भेज रहा है। तो उसके लिए हम यहाँ पे जाएंगे इंटरसेप्शन पे, इंटरसेप्शन इज ऑन। उसके बाद इस वेबसाइट को हम दोबारा विजिट करेंगे तो यहाँ पे हम भेज रहे हैं ये गेट रिक्वेस्ट। हम इस होस्ट पे, इस यूआरआई पे एक गेट रिक्वेस्ट भेज रहे हैं और उसका हमें रिस्पॉन्स मिल रहा है। रिस्पॉन्स देखने के लिए हम यहाँ पे दो काम कर सकते हैं। या तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे do intercept response to this request, या फिर हम इस रिक्वेस्ट को रिपीटर पे भेज सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इसे रिपीटर में भेजूंगा। रिपीटर में भेजने के लिए यहाँ पे आप राइट क्लिक करें, सेंड टू रिपीटर। तो रिपीटर से हम क्या कर सकते हैं, इस रिक्वेस्ट को मॉडिफाई करके मल्टीपल टाइम सर्वर को भेज सकते हैं और उसका रिस्पॉन्स हम चेक कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इसे सेंड करें तो यहाँ पे आ रहा है 401 अनऑथराइज। तो यहाँ पे हमने डिमांड किया ये डेटा और यहाँ पे इसने बोला 401 अनऑथराइज कि इस डेटा को एक्सेस करने के लिए आपको ऑथराइजेशन चाहिए। और यहाँ पे फिर इसने हमें रिस्पॉन्स में एक बेसिक ऑथेंटिकेशन का एक हेडर डाला जो कि है W W W hyphen authenticate basic. तो basically H T T P basic authentication कुछ ऐसे काम करती है, आप एक रिसोर्स को H T T P basic authentication से रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं और उसके बाद फिर जब भी उस रिसोर्स को एक्सेस किया जाता है तो हमारा जो सर्वर है वो ये डेटा ऐड कर देता है हमारे रिस्पॉन्स में। और उसके बाद फिर जो पॉपअप आपने यहाँ पे देखा वो यहाँ पे शो करता है हमारा ब्राउज़र। और फिर जैसे ही हम यूज़र नेम और पासवर्ड डालते हैं, जैसे कि मैं अगर यहाँ पे डालूँ लेट से एडमिन, इसका पासवर्ड 1 2 3 4 5, फिर साइन इन, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डेटा गया है हमारे ब्राउज़र से। तो यहाँ पे एक ऑथराइजेशन का एक हेडर आ गया है जिसमें है बेसिक और एक स्ट्रिंग। तो यहाँ पे हम अगर इस स्ट्रिंग को डिकोड करने का ट्राई करें, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करूँगा और उसके बाद फिर डिकोड, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा, डिकोड एस बेस 64। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो यूज़र नेम और पासवर्ड है सेपरेटेड बाय कॉलन है और उसको हम यहाँ पे भेज रहे हैं बेस 64 इनकोडिंग से। तो बेस 64 इनकोडिंग करने के बाद यहाँ पे हम ऑथराइजेशन हेडर से हम यहाँ पे ये डेटा भेज रहे हैं। इस डेटा को जैसे ही सर्वर लेगा, जैसे कि हम देखते हैं कि इसका रिस्पॉन्स क्या आता है, तो दोबारा हम इसको सेंड करेंगे सेंड टू रिपीटर।
उसके बाद फिर हम यहाँ पे इसे सेंड करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्योंकि हमारा यूज़र नेम और पासवर्ड कॉम्बिनेशन गलत है तो यहाँ पे इसने हमें दोबारा 401 अनऑथराइजेशन का एरर दिया है। तो जब हम यहाँ पे HTTP basic authentication को सर्वर पे कॉन्फ़िगर करते हैं तो हम सर्वर पे कुछ इस प्रकार की कॉन्फ़िगरेशन फाइल लिखते हैं। इस कॉन्फ़िगरेशन फाइल का कहने का मतलब ये होता है कि जो गेट रिक्वेस्ट आएगी इस पर्टिकुलर यूआरआई के लिए वहाँ पे ऑथेंटिकेशन लगेगा। लेकिन इसका मतलब ये भी होता है कि जो रिक्वेस्ट गेट की नहीं होगी वहाँ पे ऑथेंटिकेशन नहीं मांगा जाएगा। तो ये एक बेसिक मिसकॉन्फ़िगरेशन है जो कि कई बार HTTP basic authentication लगाते समय डेवलपर्स मिसकॉन्फ़िगर कर देते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे लेट से अगर मैं यहाँ पे जो बेसिक जो रिक्वेस्ट है उसमें गेट की जगह पे पोस्ट लिख दूँ, उसका अगर मैं सेंड करूँ तो यहाँ पे हमें दोबारा आया 401 ऑथराइजेशन एरर। इसको अगर मैं यहाँ पे कनेक्ट लिख दूँ और उसके बाद फिर से मैं सेंड करूँ तो यहाँ पे हमें आया रिस्पॉन्स कोड 200 ओके और यहाँ पे हमें रिस्पॉन्स मिल गया है एच टी एम एल का। इस एच टी एम एल में हमें जो डिज़ायर्ड डेटा है जो कि पासवर्ड है वो भी हमें मिल गया है। तो इसको अगर हम यहाँ पे लाइव देखें तो इसको हम कुछ ऐसे कर सकते हैं। हम यहाँ पे इसका जो मेथड है उसको हम यहाँ पे चेंज करेंगे कनेक्ट और इसको हम यहाँ पे फॉरवर्ड कर देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका रिस्पॉन्स कोड, इसके रिस्पॉन्स कोड में हमारा जो डिज़ायर्ड डेटा है वो हमें मिल गया है विदाउट एनी ऑथेंटिकेशन। तो ऐसे बहुत सारे HTTP मेथड हैं, आप यहाँ पे वन बाय वन ट्राई कर सकते हैं रिपीटर में, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया। या फिर आप एक और काम कर सकते हैं, इस रिक्वेस्ट को आप भेज सकते हैं इंट्रूडर टैब में। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे इसे क्लिक करूँ सेंड टू इंट्रूडर, और यहाँ पे आप क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको आप पहले क्लियर करें। क्लियर करने के बाद यहाँ पे आप इसे सिलेक्ट करें जो आपका जो मेथड है, जैसे कि अगर बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे होगा गेट, तो इसको यहाँ पे आप सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड पे क्लिक करें। फिर यहाँ पे पेलोड्स के अंदर जाएं, यहाँ पे आप payload one by one type कर सकते हैं या फिर आप किसी फाइल से लोड कर सकते हैं। जैसे कि अभी यहाँ पे मैं टेस्टिंग के लिए यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखूँगा post add connect put head and so on. उसके बाद फिर यहाँ पे हम इसे स्टार्ट अटैक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इसने रिक्वेस्ट भेजी और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट। तो जो पहला आया पोस्ट, जो पेलोड है, जैसे कि यहाँ पे गेट की जगह पे इसने पोस्ट ट्राई किया तो यहाँ पे हमें मिला 401 अनऑथराइज्ड। जो ज़ीरो रिक्वेस्ट है वो है ओरिजिनल रिक्वेस्ट, उसका भी हमें मिला यहाँ पे 401 अनऑथराइज्ड। उसके बाद हमने यहाँ पे जैसे ही कनेक्ट लिखा वैसे ही उसका हमें रिस्पॉन्स कोड मिला 200 ओके, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका अगर हम रिस्पॉन्स देखें तो हमें इसके रिस्पॉन्स में हमारा डिजायर्ड डेटा मिल गया। वैसे ही हमने यहाँ पे जैसे पुट लिखा तो पुट लिखने के बाद भी हमारा जो डिजायर्ड डेटा वो हमें रिट्रीव होकर मिल गया। आगे के आने वाली वीडियो में हम और डिस्कस करेंगे broken access control के इश्यूज के बारे में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।